भी बिस्मल्म, रख्मान रहीम यह स्टूडेंट्स वेल्कम तु भी लोजी क्लास लास क्लास में बायोजी गार चेप्टर मदर ट्वेल्फ अम्ने स्टाट किया तिसका नाम है न्यूट्रेशन सेप्टर 11 कंप्लीट हो गिया था और अब में चेप्टर 12 स्टाट किया था कहा लिए उर्गेनिजम्स जो अपने फंक्शट्म थोते हैं इसको पर्फॉर्म करने के लिए इनको並 каких छो٠ि इतने भी फंक्शन वी जिसके जिसरी जिन्द रहरा है , अपने सेल डिविजन करन, मेताबॉलिजम करना, आदर चीज़े बनाना , चीज़े तो लिविंग और्गैनिजम्स को अपने बाडी को के तमाख फंक्शन को मेंटेन करने के लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है और हमने पिछले चेप्टर में पढ़ा था चेप्टर 11 में कि वह एनर्जी हासिल करते हैं जी फूड मॉलिक्यूल्स हम जो लिविंग और और्गै हासिल करते हैं और प्रविंग को तोड़ते हैं इस पूड को तोड़ते हैं का ज़री है पिसले चेप्टर पर पढ़ा है यह पूरी चेन हो रही है तो आपको बिदिम और आपको अपको अपनी बॉड़ी में तमाम फंक्रिशन परफॉर्म करने के लिए एनर्जी की सब्ध है और जो उस एनरजी का क्या नाम है केमिकल एनरजी कहां पर है जी वो फूड मॉलिक्यूज के बॉंड में लहाजा आपको फूड मॉलिक्यूज हासिल करना पड़ते हैं आप उस फूड मॉलिक्यूज को जब हासिल कर देते हो फिर आप एक सेलूलर रिस्पाइरेशन नाम के अब यह जो फूड मॉलीक्यूल्स हासिल ते जाता है इस्ट प्रोसिस को हम कहते हैं है नप्लसिशं स्भीगरयि पॉसेटीजीज फॉड सूधे ॉर्गैणिजेंद आइंउत यह प्रिंटी किया रहा है इस्टेशन को हम कहते है नफ्टेशन staticeDER नूस्टीका थाए cellular respiration के जरीए उन food molecules को ब्रेक करके उनके अंदर store chemical energy निका ली जा सके और फिर यह उस chemical energy के जरीए अपने तमाम functions को परफॉर्म कोड़े हैं तो that process to obtain food is called nutrition फिर हमने बात की थी mood of nutrition की mood of nutrition plant का अलग होता है जी animals का तोड़ा अलग होता है तो mood of nutrition in plant को अगर हम देखें तो plant के पास खाना खाने के खाना हासिल करने के दो mood होते हैं दो तरीके होते हैं nutrition के पहले तरीके को आपके तो autotropic और जूसरे को आपके तो hetotropic यह कई रहा पढ़ चुके इंजिए हम चोड़ी classes में भी और इस classes के अंदर बी autotropic mood of nutrition क्या होता है यह ऐसा mood of nutrition है जिसके अंदर पौदे अपना खाना अपने फूड मॉलेक्यूस और फूड मॉलेक्यूस फूड मॉलेक्यूस फूड तयार करते हैं अपने फूड मॉलेक्यूस फूड मॉलेक्यूस खुड नहीं बनाएगा अपनी बॉडी के अंदर बना रहे हैं तो आप कहोगे वह और बाहर से हासिल करें तो आप होगे है autotropic की दो टाइप्स होती है phototropic-chemotropic. What is photosynthesis के जरिये food molecules बनाए जाएगे photosynthesis में आप जानते है light इस समाल हो रही है तो हम यह कह सकते हैं कि phototropic mode of nutrition क्या होता है जिसमें light energy को use किया जाए light energy को use करके आपने food molecules बनाए है तो यह phototropic हो जाता है जबकि chemotropic क्या होता है? light energy को यूज नहीं किया जाता, कोई simple सा molecule inorganic substance लिया जाएगा, उसको break करके उसके साथ कुछ चीज जोड़ जाड़के आप उसमें से energy हासिल करते हो, इसके example में आपको ती ती denitrifying bacteria जाती है, उसके बाद heterotropic पड़ा हमने, heterotropic mood of nutrition plants में तीन कैटिगरी हैं जी तीन टाइप्स ने पैरसाइटिक, सैप्रोफाइटिग और इंसेक्टिव और पैरसाइटिक और पैरसाइटिक प्लांट्स क्या होते हैं, ऐसे प्लांट्स जो अपना खाना जो है, किसी living organism से हासिल करेंगे और उसको नुक्सान पहुचाते हैं, इसको आप पैरसाइ मॉलिक्यूस के लिए होस पर डिपैंड करते हैं और फूर मॉलिक्यूस होस से हासिल कर रहे होते हैं, जबकि पार्शल क्या होते हैं, जो सारा का सारा फूर नहीं हासिल करते हैं, बलकि कुछ ये खुद बना लेते हैं, नूट्रियन्स वगएरा जो है, वो अपने होस से हास और अगर आप कहते हूं कि भी एक प्लांट एक प्लांट है जो कि हाली न्यूट्रियन्स वगेरा नाइट्रोजन पुटेशियम वगेरा ऐसी चीज़ों को होस से आसिल कर रहा है मेजर फूर मॉलिकूस भुद बना रहा है तो आप कोगे कि वह पार्शल पैरसाइट है रूट पॉद ब्ली है कर देखने जिखाने को आसिल कर रहा है उसको तोड़के वर्स ऐसे पौदे होते हैंगे इंसेक्ट बेखने नोके ईंसेगैन इंसेश्ट पर.. और यह उनको तोड़कर उसमें से जो है कुछ मॉलीकूस हासिल करें जो है याद रखेगा वह फोटो सेंपिटी को अपना खाना को तयार कर सकते हैं फोटो सेंपिजिस के जरीए लेकिन वह जिन इलाकों में पाए जा रहे होते हैं वहां पर उनको मिनर्स नहीं मिलता है नाइ अवाले से बात करते हैं जो है उनमें टृषन के कौन-कौन से मूड कौन-कौन से तरीके है कर देखेगा नाइमल और से असरे जार रिकर्त नहीं होता वह सिर्फ है डीह इनिमस तो है अपनी बॉडि के अंदर फूड पेल नहीं कर सकते यह हमेशे अपना फूड यह एन्व परसाइटिक, सैपोफाइटिक और होलोजोई परसाइटिक और सैपोफाइटिक तो वह यह जो पौदों में भी आपको बताया गया परसाइटिक मूड अफ नूटेशन या परसाइटिक एनिमल्स क्या होते हैं जो एक लिविंग एक जानदार होस से अपना खाना हासिल अगी टिजीजस पयाँ करते हैं और इसके अंदर पुचाओ फिन फोँस को आइसा जिसके अंदर आइनिमल्स एकषिन से खाना हमें। और इसको नपस्य नपचाइब परासाइटिक तो यह फिसको दो थैप्ति रहुता होता है आदए पहँंद हमतला है और एंडर अगर यह जो पैरसाइट है यह अपने होस की बाड़ी के बाहर पाया जा रहा है तो आप इसको एक्टो पैरसाइट डिक्लियर करोगे और अगर आपका जो पैरसाइटिक और गैनिजम है वो होस की बाड़ी के अंदर पाया जा रहा है तो आप इसको एंडो पैरसाइट होती ह और मॉस्क्रेटों जो होता है यार एक्टोपेरसाइट होस की बाड़ी के बाहर रहके होस की बाड़ी से खाना हासिल करता है इसको नुक्सान भी पोछाते हैं का दूसरी केटिगरी जो फेसी कि अंदर आकको बताया गए है कि सेप्रोफाइटी क्या होते हैं ऐसे ईनिमल होंगे जो एक डίड बॉली्सी काना असल करने चाहि ouais काना असल पर शाहिंज करते हैं और इन वहाया नंदर आपको बताया किंग धी कि यह पहले खाने को डाइजेस्ट करते हैं, फूड मॉलीक्यूस को डाइजेस्ट करेंगे, उसके बाद उसको इंजेस्ट करते हैं, डाइजेस्टन क्या होता है, फूड मॉलीक्यूस यह जो पॉलीमर्स होती है, इनको ब्रेक करके इनको छोटे-छोटे मोनोमर्स में कनवर्ट करना यह डाइजेशन के लाता है चैप्टर टू में भी हमने पढ़ा है पिछली क्लास में भी आपको बताया था कि जैसे पॉलीमर्स आपका अर्बॉइड अगर आप उसको ब्रेक कर देंगे उसके चोटे-चोटे मोनोमर्स को अलयादा कर देंगे जिसको आपके तो मोनो सेक करते हैं और उसके बाद उसको अंदर लेकर जाते हैं चैसे बैक्टेरिया हो गया फंगस हो गया यह सब सेप्रोफाइटी होता है फिर होलोस्वाइक क्या है जी यह सेप्रोफाइटी की अपोजिट हो गया है यह क्या करते हैं यह पहले इंजस्ट करते हैं बात में डाइज को तोड़कर उनको जो मोनोमर्स करने वाला मामला यह को रहे हैं जिसको आप करें वाटी के एंदरौटा ते इनको पादने वाले होते हैं in के एक्सक्रावर मूमर्स को तोड़कर उनको जो ममोमर्स करने करने मामला है GTA red को एक्याज्स का जबकि इनके साथ विलोन तक artists के सा we gozaat ने क्या मामला एक यह पहले इंजेश्छन कर रहा जाए इनिम transm Delicious to लेकर जाते हैं पुनी बोड्य के ऊपारी के अंदर जाके मॉलीक्यूल का ब्रेक्दाउन और लूरा होगा पॉलिमर्स कंवक्रो होंगे मोनोमर्स के अंदर यानि-डाजिशन बॉडी के अंदर होता है समल्राइब आञ इस और ऑमाडनी और दर दादम कन दोधाल को डाइब आजन्य पाए जाते हैं अलग अलग ब्रांचिस के अंदर अलग अलग किसम कर दें तो यह कुछ उद में से नाम लिखे में थोड़ा सा इनको में एक्स्प्लेइन कर दें तो फिर हम आगे बढ़ते हैं पहला केटिगरी का नाम आपको जो नदर आ रहा हुए हर भी वोरस यह ऐसे होलो इकलोजिकल नाम होता है एकलोजिकल टर्मिनालोजी जो होते हैं बायोटिक कंपोनेंट्स ए बायोटिक कंपोनेंट्स वहां के हैं यह यहां तक जो है ना यहां तक यह सारे एकलोजी के नाम है एकलोजी में आते हैं एकलोजिकल ब्रांच तुबाराल हम में इनको एक्स्प बुर्स बीके और घृष जो प्लस कार्नि वृरस प्लस हो अक्सर के प्राइमरी जो आपके प्रुडूस को खाते हैं कि या शल्ष आध को आंती हैं कि उन्हों को भिए प्राइमिरी कंजूमर्स को खाते हैं जब के डीन सारे हम उनक होगा है हैं हैं इन सब में ये वाला होगा है हुड और सारे हम जा वो खाते हैं इसके बादध पर क्या होता हैं। यह इसी तरीकर से डेट्राइटि वोरस जो होते हैं यह हैं इसी चीज का इंसाइड और उसाइड का व्यारा होता है यह जब मूर्दा खाता है तो यह पहले जबके डेटराइटी वोरस जो होते हैं यह मुर्दे का खा लेते हैं और इनकी बॉडी के अंदर जाके डाइटिस्टन होता है यह जैसे के गिद हो गया खुरो हो गया ठीक है अक्सर हमारे कुछे जो है उनका बेटराइटी वोरस कह सकते हो एविन के आप जो है शेर वगएर उसको जो किसी जिंदा को स्ट्रेइगा उसको मारेगा उसको खा जाएगा इंड़न फिलर फीडर्स केते जी जिनका जो मूर्ड उंटरीतरी तरी इत्रवित अ कि तरह हो स्पन्जिस के अंदर किस तरीके से फिल्टीम होती है कि उनके पानी आ जाता है और पर उस पानी के अंदर से वह अपने जो फूड मॉलेकूल चुटे और पानी की अंदर से पानी चोली तो इसने फूस्त अडानюсьम निखल लेन उन्हीं को निख्या निखल लेटे है और पॉन्यूलिटर लिट agree वहें इसमेंसे सबहसुं की उसके लेसे अपने पूट पार्टिकले माइक्रोफिस केहते हैं औरियाजिम्स को जिनका फूड मॉलीकूस होता है बराल यह माइक्रो और मैक्रूफिचिस जो टिम है बड़ा जो पनाऊ है माईक्रोसकोपिक जैसे के लिए इनका मैक्रोसकोपिक और गएनिजम होते हैं जबके हम जो होते हैं हमारे बड़े बड़े होते हैं पूरा-पूरा बर्गर साइस की तिकन ठिक्टे का साइज देुए तो यह बहुत सारी टाइप्स के थे आफिस सी एकए मेल की दिपनेशन की है दो करते हैं पैर डियकल भी बात के लिए आइनिमल आपको व्यक्रानौी तो मेलें गेपको एक्टो पैरासाईघ्ट नेकस्ट अपरइस्स्य क्या है 2016 में इसके सेवाहिज usually wyb viol एक्षाइट़ अदर उसकूंत नूट्रियंट्स कहते हैं जी यूजफुल मटेरियल इन वर फूद उसको जानी हम जो खाना खाते हैं अब यहां जरा स्पैसिफिक बात इंसानों की रखेगा देन में तॉपिक को समझने के लिए हम अपनी अपनी ही एग्जेंपिल देंगे इनसानों की तो नूट्रियंट् हैं हम कहा हैं होलो ज्वाइख का मतलब हो गया हमारी बॉल्डी आ हम जो है वह पहले जो हैव इनजेस्टिक्त करते हैं खाने को दिए और उसके सब पाद न्हीं हमारी बॉल्ड़ी के अंदर होगता है नी फूश मॉल्यकूल रा ग्रेकटाउन जिस के अंदर वह पॉलिमर् te olotype mood of nutrition तो जो होता है जिसके अंदे लोग औरगानिजम छो इखाना खा लिता और बॉड़ी के अंदर जाकर उस खाने को तोड़ता पॉलीमर्ण तो 覮ाते हैं पॉलीमर्ट को तोड़े के मॉनोमर्ट में खलवाई कॉया है पूरियान कि खाई तो यकीन माने उस विरियानि के अंडर जितनें भी पिताहाई सा किसम के मॉलिक्यूज ऐं गारे बाडी त्रावरी बाडी वह तॉ तमाम माटेरियल को नहीं निकाल सकते हैं हमारी बाडी के पास चंड़ इंजाइम्जीन और उन इंजाइम्स के इतबार से हमारी काई लेकिन आपके बॉडि इसमें यह दून पाये इसमें जोबेद भाप्रवे बॉडिजD निकाल पाइगी इसमें इसमें जोब नीट विञ worn by इसमें से मिन्रल सब्सक्राइगी इसमें से tat BEN यह दृब् relatively निकाल सकती है यह आपकी बाड़ी निकाल नेगी बाकी जो इनके अंदर चीजे बच जाएंगी रिमेनिंग जो माटेरियल होगा वो बेकार होता है हमारी बाड़ी के लिए यूसलेस होता है उसका हमारी बाड़ी निकाल सकती है ना कोई यह सब्सक्राइब क्योंकि आइरन जो है वह आइरन तोड़ा बहुत विटमिनर्स में आ जाएगा लेकिन अभी आम उसको इग्णोर करते हैं आइरन में जो है वह इस केटिगरी में नहीं आ रहा है ना कार्बाड़ेट ना प्रोटीन ना लिपीड ना मिनले ना वह विटमिन है ठीक है तो यह हमारे पास ऐसे इंजाइम्स नहीं है जो इसको तोड़ सके यह न्यूट्रियंट नहीं है यह काम कर नहीं है यह ऐसे दिस एक्स्क्रीट आउड़ जाएगा इसी तरीके से आप S.C.L. खालो तेजाब खालो आपकी बाड़ी उसको थोड़ी तोड़ी हमारे लिए सिर्फ कुछ हमारी बाड़ी के लिए कुछ मॉलिक्यूस काम कहा होते हैं उन कुछ ओल मॉलिक्यूस को तो यूस्पुल मेटेरियल जे हमारी बाड़ी के अंडर जो यूस्फुल काम के मौलिक्यूद हैं उनको हम न्यूट्रियंट्स कह रहे होते हैं कार्भो हाइडरेट प्रोटीन लिपेट्स मिनरल्स और विटामिन यह सिब पांच मौलिक्यूद हैं जो आपके फूट के अंदर आपकी बॉड़ी को चाहिए इन पांच के अलावा पाकी तमाम चीजें आप कि बॉड़ी जो निट्रिंटिंट्स नहीं होता है आपकी बॉड़ी के लिए काम चाहिए भीक तो क्या है जैसे कि Schweiz करी ऑखते हैं तो प्रणीक्षा कोई खाना cela क्का बुखान गया में बने इस खाने कहता आप पैपर आते ही तीन चैप्टर के सहवाल तो से समादेंप करो बागे सब क्या है आपके लिए वेस्ट है आप क्या करोगे इसको फूर दो यह इमामने हैं हमारी बॉडी की अंदर अल्ला ने अमारे बॉडी के अंदर जो इंजाइम्स दाने में वह खाली इन छे मॉलिक्लूस को तोड़ कर इनको अलाइदा करके इनको फूर में के अंदर काम के मटेरियल होते हैं इनको हम नूट्रियंट के हैं कौन-कौन हैं जी हमारे लिविंग और्गैनिसम्स के लिए नूट्रियंट यह आपके साबने नाम लिखे हैं कार्भो हाइड्रेट्ट प्रोटीन लेपेड्स विटामेंस मिन्स इन सब की बात हमने अजिकली अगर मैं डिफाइट करू तो आइसे मॉलिकूजू यह मीठे जाई के होते हैं ज्यादातर सफैद कलर के निदर कैने ऊनिद्धरी चीजें होती हैं इंकी जितनी ज्यात्ती होगा आपका खाना उतना मीठा होता जाता है तो तो यार्ट एज़गते हैं और लेकिन अच्छी बात यह है कि यह हमारी बॉडी में सबसे पहले डाइजेस्ट होता है फॉर्स्ट टू ब्रेक जानी कि अगर आपकी बॉडी को सेलूलर रिस्पाइरेशन करके मॉलिक्यूस को तोड़ के उसमें से एनर्जी निकालनी होती है तो सबसे पहले किसको तोड़ा करbohydrate को वाइस जाधा मॉलीटर क कि भाट करें तो बॉडी कि मिलुकोल घ्रह उसमुड़ के श्वेलबर सीटेम से बसक्राइब करेंगी सबसे तोड़ा जाता लोह काषब करके इनर्जी सबसे पहले निकाली चाती कार्बो रिडिग्स क्या है हमारे फूड के वो ग्राइट के व स्वफा लगाना मीठो इनके और सब से कम एंइर्जी होती है लेकिन हमारी बॉड़ी सबसे पहले फूड के अंदर से इन तो कार्पो-धाइडवेड को ब्रेक करती ए सेलूलर रिस्पाइरेशन के ज़रह pressure और energy निकाला कि आप देखा था तो आपने उसमें क्या देख था ťा रहा था त्यामने लिया था और इस झो मने लिया vita और यह तो तोड़ा था बादिग के यह हम उसको आइए कि पढ़ चुके हैं हम चैप्टर में तो प्रोटीन जो है हमारे जो मसद्स वगेरा होते हैं उनके अंदर पाये जाता है जैसे कि गोश्ट हो गया अंदा हो गया मचली हो गयी मर्गी हो गई इन में जहाथ तर प्रोटीन होता है energy के अतबार से इनके अंदर धर्म्याने किसम की energy होती है moderate यानि के और जादा energy होती है लिपिट से तोड़ी कम होती है तो moderate कह लेते हैं इनमें धर्म्याने category की energy होती है और body इसको जो जो ए तीसरे नंबर पर break करती है third two break सबसे कोशिश करती है body आपके protein को बचाने की तूकि आपकी body के अंदर construction level के अतबार से protein सबसे important compound होता है इससे आपकी सारी membranes बनी है इससे आपके सारे enzymes बने हैं आपके enzymes ही आपकी body के अंदर तमाम functions perform कर रहा है तो protein का level अगर आपकी body में कम हो जाएगा तो आपके body में enzymes कम हो जाएगे और enzymes कम हो जाएगे तो आपकी body में सारे functions जो है उनकी speed slow जाएगी और काफ भी पर जाएगा जीने मरने का मामल हो जाएगा तो इसलिए इस वज़ए से food के जो protein molecules होते है body उनको बचाने की कोशिश करती है तीसरे नंबर पर ब्रेक करेगी अगर ज़रूरत होगी तो सबसे पहले वो अर्वाइटर को ब्रेक करेगी मजीद energy चाहिए तो लिपिट्स को ब्रेक किया जाएगा और अगर लिपिट्स को ब्रेक हो गए लिपिट्स भी खतम हो गए फिर भी मजीद energy चाहिए फिर बाड़ी मजबूर है protein को तोड़ेगी अगर जब protein तोटता है तो डारेकली protein cellular respiration में नहीं जाता यह भी मैं आपको explain किया हुआ प्रोटीन पहले लीवर में जाता है protein के जो molecules है उनके जो simple molecules हो तो उनकम कहते है amino acid यानि monomers जो होते हैं उनकम कहते है amino acid amino acid directly cellular respiration नहीं हो सकता हमने जब cellular respiration पढ़ा तो हमने उसके अंदर देखा कि cellular respiration होता है कार्वाइड यानि glucose तब amino acid cellular respiration के जरी कैसे तूड़ेगा यह तूटता है लीवर के अंदर लीवर के अंदर यह जाता है इसमें से amino group निकल जाता है अब जब amino group निकल जाता है arrangements होती है जी और आपके पास बचेगा वह बन जाता है glucose C6 H12 O6 और अब यह glucose यह आपका वैसे breakdown ह होता है cellular respiration तो यह प्रोटीन होते हैं जी प्रोटीन हमारे polymers होते हैं इनका जो मोनोमर होता है उसको हम कहते हैं amino acid यह ऐसे compound होते हैं जो carbon hydrogen oxygen के साथ साथ nitrogen से मिरेवे होते हैं इनके अंदर दर्मियाने दर्जे की energy होती है यह हमारी body building के अंदर एहम तरीन compound में से एक है प्रोटीन की फॉर्म में प्रोटीन स्टोर हुई भी है आपकी body इस प्रोटीन को बुलाएगी इसको तोड़के amino acid में convert करेगी अब जो amino acid में से amino group निकाल देगा अब जब amino acid में से amino group निकालोगे तो फिर वह बचता है glucose और फिर वह गुलूकोस जो है वह cells को पहुचाया ज इनका भी अटामिक चीज़े वह ही कार्बान इडिजिन और बस फर्क यह है कि oxygen का रेशियो बहुत कम होता है बहुत कम oxygen होते हैं बड़े-बड़े molecules होते हैं बहुत जाधा तादात होती है इनमें हाइड्रोगें की carbon की carbonate से समलो सो दो सुपूना बड़ा molecules होता है इसके जो मोनोमर्स होते हैं उनको आप fatty acids या glycerols कहते हो एनरजी के अतबारते हैं यह सबसे highly energy compounds होते हैं इनमें सबसे ज़्यादा इनरजी पाइट आती है वजह क्या है क्योंकि इनके अंदर bonds बहुत सारे हैं बहुत ज़्यादा bonds मुजूद हैं हर bond में ठिक्षाग energy store होई है तो प्र फिर भी still body को energy की जरूरत है तो फिर बार ही आती है लिपेट्स की और लिपेट्स को तोड़ा जाता है लिपेट्स के तोड़ने वाला मामला भी वही है कि यह लिपेट्स के जो मोनोमर्स होते हैं जिनका हम fatty acids और glycerols कहते हैं यह पहले लीवर से बुदरते हैं लीवर के अं प्रोटीन को खाने का मकसद यह भी होता है कि एक तो इससे एनर्जी भी आसिल कर लिए अगर दरूवत पड़े आपके प्रोटीन एंजाइंस के अंदर होते हैं आपके आप प्रोटीन में मौझूद रहे हैं आपके चीज के और पाने के बाद दूसरा बड़ा प्रोटीन होता है तो इन सारी चीजों के लिए आपके सेल्स को बनाने के लिए इंजाइम्स को बनाने के लिए आप फूड के अंदर से प्रोटीन हासिल करते हैं जबके लिपेड्स जो है यह एक तो हाई एनरजी कंपाउंड यह भी आपको ठिक ठाक एनरजी देते हैं अदर वाइस अगर यह भी दिए आनिया और रहा है आपके लेज़ गाए आपके और प्रोटीज और अधिव बन जाती और यह जाती है और शुट नाम के लिए और बन जाती है और जाती है तो यह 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 रहा होता है अध्य ज़ब इसकी चुद आर और आपके skin के अंदर या आपके temperature maintain करने में न जिसको आपके तो thermoregulation तो यह उसमें भी बड़ा काराम हो दोता है तो ना सिर्थ यह तीनों compound यह तीनों nutrients आपको energy provide कर रहा है बलके आपकी body building और आपके body के अंदर के दूसरे मामनात पर भी इस्तमान होता है जबके इन दो नीचे वाले जो दो हैं minerals और vitamins इनको माइक्रो मॉलीकूल माइक्रो मॉलीकूल माइक्रो मॉलीकूल इस वज़े से कहा जा रहा है इनकी तादात कम चाहिए यह आपको इतना नहीं चाहिए यह थोड़ा सा चाहिए बस काफिए इनको आप ज्यादा मिक्दार में ज्यादा मिक्दार में लोगें नुक्सान हो जाएगा आप इनको कम मिक्दार में बस काफिए वजय क्या है क्यों कि इन से आप एनर्जी आसिल नहीं करते हैं यह दोनों आपको भूध के लिए चाहिए हो आपकी बॉड़ी में यह कोई energy प्रोवाइड नहीं करेंगे आपन मिनल्स और विटामिन्स होते हैं इन से हमारी बॉड़ी एनर्जी आसिल नहीं करती है इनको सिर्फ हासिल किया जा रहा होता है ग्रोथ और डिवलप्मेंट के लिए हमारे फंक्शन अच्छे परफॉर्म करने लग जाए उससे मिसाल के तौर पे आपके खून के अंदर हीमो आपके खून के अंदर हीमोगलोविन उतना स्ट्रॉंग हो जाएगा आपके अंदर ऑक्सीजन सप्लाय की इस्पेंट वह बढ़ जाएगी ग्रोथ हो दी है इसी तरीके ते विटामिन्स आपको चाहिए होते हैं आखों के अच्छी डिवलप्मेंट के लिए आखों नजर इसे थे जस्पेंट नि करते नियुट्रेंट क्या हैं एसे मौलिकूद वोते हैं जो हमारे फूंड में पाए जाते हैं और फूंड खाना यह सारा इनी के चक्कल में और रहू रहा हुता है इन पांच के लावए हमारी बैड़ी और किसी माटेरियल को यूस्वल नहीं bugIT व विटामिन्स, इनका बॉड़ी एनर्जी से कोई तालुक नहीं होता, इनका बॉड़ी की डिवलप्मेंट और गुरोज से चाहिए तालुक होता है, इनको आपने एक मौडरेट कॉइंटिटी में लेना होता है, जादा लेंगे नुकसान हो जाएगा, कम लेंगे तो अभी दोनों सूर्टों में आपको नुकसान होता है, इसलिए इनकी जादा ना मिकदार हो ना इसकी कम मिकदार हो, तो यह आपके पास नुट्रियंट्स होते हैं, यहां तक कोई सवाल है तो पूछिएगा, नहीं तो हम अपनी क्लास को आजब बखनी हैं, पर वाइड अप करते ह झाले करते हैं ।